हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामिका सिंह स्वागत करती हूँ Chandra ITI के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आप सभी लोगों को free hand drawing के बारे में बताएंगे कि free hand drawing हमको पेपर में बनाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। फ्रेंड्स, जब भी हम free hand drawing बनाते हैं तो सबसे पहले ध्यान रखना चाहिए कि वो ड्राइंग हमारी नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, क्योंकि जब भी आप कोई भी ड्राइंग बनाते हैं तो अगर जो वो नीट एंड क्लीन नहीं है तो उस पर आपको मार्क्स कटने के आपके ज़्यादा चांसेस रहते हैं। फ्रेंड्स, पेपर में आपके ये जो free hand drawing होती है ये दस नंबर की आती है। आपको इसमें दो क्वेश्चन, दो फिगर्स ड्रॉ करने होते हैं, क्योंकि इसमें पेपर में आपको दो चार ऑप्शन दिए होते हैं, लेकिन आपको उसमें दो फिगर्स ही ड्रॉ करने होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये दो फिगर्स पाँच पाँच नंबर के होते हैं बनाने के लिए। फ्रेंड्स, free hand drawing बनाने के लिए हमें सिर्फ पेंसिल का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हमें किसी और इंस्ट्रूमेंट का यूज़ नहीं करना चाहिए। तो ड्राइंग बनाने के लिए हमें सबसे पहले ध्यान रहे कि ड्राइंग शीट पे जो हम फ्रेंड्स ड्राइंग हमारी जितनी ही नीट एंड क्लीन बनी होगी उस पर उतने ही ज़्यादा मार्क्स मिलने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो फ्रेंड्स, free hand drawing में बनाते समय हम जो वर्कशॉप में अपने जो आईटीआई में जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, अधिकतर वही इंस्ट्रूमेंट आते हैं, चाहे वो इलेक्ट्रिकल ट्रेड से हो या फिर मैकेनिकल ट्रेड से हो। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपके सामने कुछ टूल्स हैं, जैसे कि हेक्सा है, वर्नियर कैलिपर है, बॉल पिन हैमर है, माइक्रोमीटर है, सरफेस गेज है, तो ये ड्रिल है, एनविल है। तो ये सारे जो फिगर्स होते हैं इनको ड्रॉ करते समय एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई फिगर्स ड्रॉ करते हैं तो उसके साथ में उसके नाम को ज़रूर मेंशन करिएगा, क्योंकि जब भी आप किसी इमेज की उसकी पार्ट दर्शाते हैं फ्रेंड्स, तो किसी भी ड्राइंग का आप जो भी आप हैंड फ्री ड्राइंग बना रहे हो उसके पार्ट्स को अगर जो दर्शाते हैं तो उससे क्या रहता है कि आपके मार्क्स मिलने के चांसेस बहुत अधिक हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी आप डायग्राम बना रहे हैं, जो भी आप फिगर्स को ड्रॉ कर रहे हैं, तो उसके पार्ट्स अवश्य दर्शाएं और कोशिश करिए कि जो भी ड्राइंग बना रहे हैं आप वो नीट एंड क्लीन बनाएं। जैसे कि ये आपके सामने ये माइक्रोमीटर है, तो माइक्रोमीटर्स का एक एक पार्ट जो भी है, lock, frame, measuring face, anvil, spindle, sleeve with vernier graduation, thimble, ratchet stop, तो ये सारे जो पार्ट्स के नेम होते हैं वो आपको दिखाना कंपलसरी होते हैं। जैसे कि आपके सामने ये अभी एक स्क्राइबर दिया हुआ है, तो कभी-कभी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि सिर्फ आपको स्क्राइबर बनाना होता है। तो स्क्राइबर टाइप जैसे कि दो टाइप के होते हैं, स्ट्रेट स्क्राइबर होता है और एक बेंड टाइप, बेंड पॉइंट का एक स्क्राइबर होता है। तो कोशिश करिए अगर जो आपको इस टाइप से कोई क्वेश्चन पूछता है तो जब भी आप बनाते हैं तो जैसे आपके सामने ये फिगर ड्रॉ है उसमें दोनों स्ट्रेट के पॉइंट के जो फिगर्स है वो ड्रॉ करिए। एक साइड में बेंड बना दीजिए, दूसरे साइड में स्ट्रेट पॉइंट वाला बना दीजिए, क्योंकि उसमें ये नहीं दर्शा रहा है कि आपको स्ट्रेट स्क्राइबर बनाना है या बेंड स्क्राइबर बनाना है। ये दूसरा है कि आपका हैमर है। हैमर भी जब भी आप बना रहे हैं तो ये अधिकतर आपके जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें अधिकतर पूछे जाने वाले ये फिगर्स होते हैं जो एग्ज़ाम में सबसे अधिक आने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स जब भी आप कोई बनाते हैं, फिगर्स ड्रॉ करते हैं एग्ज़ाम के टाइम पे, तो ध्यान रहे कि उसको नीट एंड क्लीन ही बनाएं, क्योंकि जितना ही नीट एंड क्लीन होगा फिगर्स दिख फिगर्स जितना ही देखने में सुंदर होगा उतना ही वो फिगर्स पे मार्क्स मिलने की पॉसिबिलिटी अधिक होगी। तो फ्रेंड्स आज की इस video में बस इतना ही, मिलते हैं अगले video के साथ में। अगर जो आपको हमारा ये video पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।